नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूँ आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज एक नवंबर 2021 की हिमाचल प्रदेश की आज की जो है टॉप टेन ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। शुरू करते हैं आज की टॉप टेन ताज़ा खबरें। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक कमेंट बॉक्स में कमेंट नहीं किया है तो कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आप हिमाचल प्रदेश के किस डिस्ट्रिक्ट से इस वीडियो को देख रहे हैं। तो चलिए वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं जो ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है आज की पहली, हिमाचल उपचुनाव भित्तरघातियों की बन रही सूचियाँ, नतीजों के बाद होगी कार्रवाई। तो मंडी संसदीय सीट के अलावा जुब्बल कोटखाई, अर्की और फतेहपुर विधानसभा क्षेत्रों में हुए उपचुनाव के दौरान भित्तरघाती करने वाले नेताओं की सूची तैयार करने में जुट गए हैं। किसने किसको कहाँ कितना नुकसान पहुँचाया, इसका चुनावी नतीजे आने से पहले ही हिसाब लगाया जा रहा है। अगली न्यूज़ आपके सामने, लापरवाही की हद, एचपीयू शिमला ने 2016 से 17 के डिप्लोमा भी नहीं दिए। तो विश्वविद्यालय की ओर से जो है इसके तहत कार्यरत पीजी कॉलेज धर्मशाला की लापरवाही की हदें देखिए कि वर्ष 2016 से 17 के डिप्लोमा तक विद्यार्थियों को नहीं दिए। पर्यावरण एवं आपदा प्रबंधन डिप्लोमा कोर्स तो करवा दिए गए, मगर इन्हें देने की ज़रूरत ही नहीं समझी गई। अगली न्यूज़ आपके सामने, हिमाचल स्कूली विद्यार्थियों को बैग और वर्दी देने की तैयारी। तो हिमाचल में पहली से बारहवीं की कक्षा के जो है छात्र छात्राओं को वर्दी दी जानी है। हिमाचल में इन विद्यार्थियों की संख्या आठ लाख के करीब है। हर साल छात्रों को वर्दी दी जाती है। आठ नवंबर सोमवार को जो है निगम की ओर से कंपनी के साथ एग्रीमेंट होना है। इसके बाद कंपनी को सप्लाई ऑर्डर जारी किया जाएगा। हिमाचल प्रदेश के सरकारी स्कूलों के विद्यार्थियों को जो है इसी महीने स्मार्ट वर्दी मिलेगी। उपचुनाव को लेकर आचार संहिता के चलते खाद्य आपूर्ति विभाग ने वर्दी की फ़ाइल पेंडिंग में डालती थी। आठ नवंबर सोमवार को निगम की ओर से कंपनी के साथ एग्रीमेंट होना है। इसके बाद कंपनी को सप्लाई ऑर्डर जारी किया जाएगा। कैबिनेट की बैठक में कंपनी को पहले ही टेंडर आवंटित किया गया है। अगली न्यूज़ आपके सामने सिरमौर से कि बरसात से मटर की फ़सल तबाह, दाम भी मिल रहे कम। तो हिमाचल प्रदेश में जो है किसानों के अनुसार बरसाती मटर की फ़सल इस बार सितंबर में अत्यधिक बरसात होने के चलते लगभग 80 फ़ीसदी पहले ही खत्म हो चुकी है। इस समय शेष बची 20 फ़ीसदी फ़सल बाज़ार में आना शुरू हो चुकी है। ऐसे में किसानों को आर्थिक नुकसान जो है उठाना पड़ रहा है।
अगली न्यूज़ आपके सामने, पुलिस कांस्टेबल भर्ती हर सीट के लिए 140 अभ्यर्थियों के बीच होगा मुकाबला, एक दशमलव सतासी लाख ने किया आवेदन। तो पुलिस कांस्टेबल के पदों के लिए हिमाचल प्रदेश पुलिस के पास जो है एक लाख सतासी हज़ार तीन सौ ग्यारह अभ्यर्थियों ने ऑनलाइन माध्यम से आवेदन किया है। आवेदन प्रक्रिया खत्म होने के साथ अब पुलिस मुख्यालय के निर्देश पर जिला पुलिस भर्ती कमेटियों ने शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए तैयारियाँ शुरू कर दी हैं। अगली न्यूज़ आपके सामने, गलती करने वाले अधिकारियों के वेतन पर लगाई जा सकती है रोक, हाईकोर्ट ने दिए आदेश। तो अगर न्यायालय के फैसले की अनुपालना नहीं की गई तो अदालत को भी को विभाग की संपत्ति कुर्क करने और गलती करने वाले अधिकारियों के वेतन पर जो है रोक लगाने पर बाध्य होना पड़ेगा। प्रदेश उच्च न्यायालय ने न्यायाधीश संदीप शर्मा के न्यायालय ने एक एग्जीक्यूशन पिटीशन की सुनवाई के दौरान प्रदेश के अभियोजन विभाग को ये आदेश दिए हैं। अगली न्यूज़ आपके सामने, कोरोना हिमाचल में एक संक्रमित की मौत, बाईस विद्यार्थियों समेत छियासठ लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव, रिकवरी दर गिरी। तो हिमाचल प्रदेश में रविवार को एक और कोरोना पॉजिटिव मरीज की मौत हो गई। कांगड़ा में 80 वर्षीय बुजुर्ग ने दम तोड़ दिया है, तोड़ा है। वहीं प्रदेश में 22 विद्यार्थियों समेत छियासठ लोगों की कोरोना टेस्ट की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। और अब जो है हिमाचल प्रदेश में कोरोना के एक्टिव सक्रिय मामलों की संख्या उन्नीस सौ बयालीस पहुँच चुकी है और कोरोना से मौत का आंकड़ा तीन हज़ार सात सौ अठतीस पहुँच गया है। अगली न्यूज़ आपके सामने, उपलब्धि आंचल शर्मा एम्स बिलासपुर में नर्सिंग ऑफिसर नियुक्त। तो आंचल शर्मा ने बीएससी नर्सिंग आईजीएमसी शिमला से की है। एम्स बिलासपुर में नर्सिंग ऑफिसर के पद पर अपनी जगह बनाकर आंचल ने माता पिता, गाँव व जिला का नाम रोशन किया है। अगली न्यूज़ आपके सामने, हिमाचल उपचुनाव ईवीएम स्ट्रांग रूमों में लॉक, दो नवंबर को होगी मतगणना। तो मुख्य निर्वाचन अधिकारी सी पालसू ने बताया कि पहले पोस्टल बैलेट की मतगणना होगी, उसके बाद ईवीएम में दर्ज मतों की गणना शुरू की जाएगी। मंडी संसदीय क्षेत्र में गवर्नमेंट गर्ल्स आईटीआई मंडी में पोस्टल बैलेट और सर्विस वोट की गिनती होगी। अगली न्यूज़ आपके सामने, 300 फीट गहरी खाई में गिरी गाड़ी, सिरमौर के अधेड़ समेत तेरह लोगों की मौत। तो एक बोलेरो कैंपर गाड़ी 300 फीट गहरी खाई में गिरने से जो है प्रदेश के सिरमौर जिले के अधेड़ व्यक्ति समेत तेरह लो, तेरह लोगों की मौत हो गई, जबकि दो अन्य गंभीर रूप से घायल हुए हैं। हादसे में मारे गए बारह लोग चक्रोता उपमंडल उत्तराखंड उत्तराखंड के बाइला और क्वानू मैथेला गाँव के रहने वाले हैं, जबकि एक सिरमौर का जो है रहने वाला है।
अगली न्यूज़ आपके सामने, सीएम जयराम बोले, हिमाचल में नवंबर अंत तक शत प्रतिशत पूरा होगा कोविड टीकाकरण। तो सीएम जयराम ने कोरोना वायरस के नियंत्रण के लिए मानक संचालन प्रक्रियाओं को निष्ठा से पालन करने के लिए लोगों की सराहना की। कहा कि प्रदेश देश में कोविड वैक्सीन की पहली डोज लगने के लिए शत प्रतिशत लक्ष्य पाने वाला प्रथम राज्य बना है। अगली न्यूज़ आपके सामने, कुल्लू ढाई मंजिला मकान में लगी आग, लाखों का नुकसान। तो हिमाचल प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट कुल्लू से न्यूज़ है कि जानकारी के अनुसार रविवार शाम करीब छः बजे बबलू राम और अरनाथ पुत्र मेहरचंद के संयुक्त ढाई मंजिला मकान में चिंगारी भड़क गई। देखते ही देखते आग ने भयानक रूप धारण कर ले, कर जो है पूरे मकान को चपेट में ले लिया। आग की लपटें उठते देख गाँव के लोग मकान की तरफ़ दौड़े। अगली न्यूज़ आपके सामने, ब्यास नदी में डूबे गर्ली बॉयज़ स्कूल के दो छात्र एनडीआर एनडीआरएफ टीम ने छेड़ा सर्च अभियान। तो चंबा पतन में फेरा गाँव के पास दो छात्रों की ब्यास नदी में डूबने से मौत की आशंका है। पुलिस ने दोनों की तलाश में नदी में जो है सर्च अभियान छेड़ा है। दोनों गर्ली स्कूल में प्लस वन के छात्र जो है बताए जा रहे हैं। अगली न्यूज़ आपके सामने, सुसाइड दसवीं कक्षा की छात्रा ने लगाया फंदा, परिजनों को खेतों में जाता देख कमरे में दरवाज़ा बंद कर दी जान। तो उपमंडल सरका घाट की चोलथरा पंचायत के एक गाँव की एक पंद्रह वर्षीय लड़की के जो है फंदा लगाकर अपनी जान दे दी। शनिवार शाम पाँच बजे के करीब घर के लोग अपने खेतों में गए थे और लड़की घर में स्कूल का काम करने के बहाने अकेली थी। इसी बीच जब उसके परिजन घर पहुँचे तो उसे आवाज़ लगाई, लेकिन जब उसने कोई जवाब नहीं दिया तो उन्होंने घर के बंद दरवाजे को खोलने की कोशिश की। जब उसने कोई उत्तर नहीं दिया तो लड़की के परिजनों ने आसपास के घरों के लोगों को बुलाया और दरवाजे को तोड़ दिया। जब वे अंदर गए तो वे कमरे की छत पर फंदे से झूल रही थी। अगली न्यूज़ आपके सामने, बिल को लेकर पर्यटकों व होटल कर्मचारियों के बीच जमकर मारपीट, पुलिस जाँच में जुटी। शिमला से न्यूज़ है कि राजधानी के छोटा शिमला क्षेत्र में एक निजी होटल के पास दिल्ली से शिमला आए पर्यटकों व होटल के कर्मचारियों के बीच बिल को लेकर विवाद हो गया, लेकिन यह विवाद लड़ाई में तब्दील हो गया। अगली न्यूज़ आपके सामने, वेल्डिंग का काम कर रहे युवक के साथ हुआ यह हादसा, मिली दर्दनाक मौत। तो बड़सर से न्यूज़ है कि पुलिस थाना बड़सर के तहत जोल गाँव में वेल्डिंग का काम कर रहे एक युवक की करंट लगने से मौत हो गई। युवक जो है गरीब परिवार से संबंध रखता था। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर जो है पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। अगली न्यूज़ आपके सामने, सिराज के सुराहा गाँव में हाइड्रो प्रोजेक्ट के खिलाफ लोगों में आक्रोश, जानिए क्या है वजह।
तो सिराज विधानसभा क्षेत्र के पंचायत मुराह के गाँव सुराह के लोगों में सुराह खाड़ पर बनने वाले माइक्रो हाइड्रो इलेक्ट्रिकल प्रोजेक्ट के खिलाफ जन आक्रोश जो है पनपता जा रहा है। स्थानीय लोगों ने आरोप लगाए हैं कि कुछ समय से मिनी हाइड्रो प्रोजेक्ट प्रबंधन स्थानीय नागरिकों को डराने धमकाने में तुला हुआ है। तो दोस्तों, ये थी आज एक नवंबर 2021 की हिमाचल प्रदेश की आज की टॉप टेन ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all H P notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।